देखो जैसे हम लोगों ने अभी ये क्वेश्चन किया, देखो इसी क्वेश्चन को करने का एक तरीका और भी होता है, उसको भी हम समझ लें, है ना। वैसे ये इसका सबसे अच्छा मेथड जो हमने किया, लेकिन फिर भी एक मेथड देखो और समझ लें। देखो क्या है, ये लाइन गिवन है, है ना। देखो ये लाइन जो हमें दी गई है, है ना, ये लाइन हमारी गिवन लाइन है, ध्यान दो। देखो हमें इसके पैरेलल लाइन चाहिए, ये गिवन लाइन है, हमें इसके पैरेलल लाइन चाहिए। देखो जैसे ये लाइन गिवन है तो इसके पैरेलल लाइन देखो क्या होगी। देखो इसके पैरेलल लाइन देखो हम निकाल सकते हैं। देखो उसका तरीका क्या होता है कि एक्स वाई के कोफिशिएंट वही रखो, कांस्टेंट टर्म को बदल दो, मतलब two x minus y plus k equal to zero. ये देखो इस गिवन लाइन के पैरेलल लाइन हो गई, है ना। तो अगर एक लाइन दी जाए और हमें उसके पैरेलल लाइन चाहिए हो तो हम क्या करेंगे, एक्स वाई के कोफिशिएंट सब कुछ वही रखेंगे, कांस्टेंट टर्म को बदल देंगे, ध्यान देना, है ना। अच्छा अब देखो जैसे अगर ये कांस्टेंट टर्म राइट में होता तब भी हम यहां पर के राइट में लिख देते, तो कांस्टेंट टर्म लेफ्ट में है या राइट में है इसकी परवाह हमें नहीं करनी, है ना। ऐसा भी हो सकता था कि जैसे ये कांस्टेंट टर्म राइट में होता और आप इस के को लेफ्ट में लिख देते तब भी फर्क नहीं पड़ने वाला। जैसे मान लो <clears throat> ये कांस्टेंट टर्म लेफ्ट में है और आप यहां पर के को राइट में लिख दो तब भी फर्क नहीं पड़ने वाला। कांस्टेंट टर्म आप कहीं भी लिखो, इसका कांस्टेंट टर्म कहीं भी हो, लेफ्ट में हो राइट में हो, और अपना कांस्टेंट टर्म कहीं भी हो, आप कहीं भी लिखो, लेफ्ट लिखो राइट लिखो, फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। तो एक्स वाई के कोफिशिएंट वही रखते हैं, कांस्टेंट को बदल देते हैं, ध्यान दो। अब देखो क्या है, ये इसके पैरेलल लाइन हमने लिखा। अब देखो हमें के की वैल्यू चाहिए होगी। देखो उसका तरीका ये है कि ये लाइन इस पॉइंट से पास होता है, इसको सेटिस्फाई करेगा, तो माइनस वन कॉमा टू इसको सेटिस्फाई करेगा, क्योंकि ऐसा दिया गया है कि जो लाइन निकालना है ये लाइन इस पॉइंट से पास हो रहा है, ऐसा दिया गया है। तो देखो ये इसमें पुट कर दो तो क्या हो जाएगा, देखो टू इंटू माइनस वन, वाई की जगह टू प्लस के बराबर जीरो, है ना। एक्स की जगह माइनस वन, वाई की जगह पर टू रख दो, है ना। एक्स की जगह पर माइनस वन, वाई की प्लेस पर टू रख दो। तो देखो क्या हुआ, minus four plus k equal to zero. देखो के की वैल्यू फोर आ गई, ये के की वैल्यू यहाँ रख दो, ये के की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे तो two x minus y plus four बराबर जीरो। देखो इससे y बराबर क्या आ गया, टू एक्स प्लस फोर। देखो यही हमारी लाइन के क्वेश्चन का आंसर आ गया जो यहाँ पर आया था, है ना। तो जो क्वेश्चन का आंसर देखो यहाँ आया था y equal to two x plus four, वही आंसर देखो यहाँ भी आ गया y equal to two x plus four, है ना। तो ये भी एक तरीका होता है किसी भी लाइन के पैरेलल लाइन के इक्वेशन को निकालने का, तो ये भी हमको आना चाहिए, है ना। लिखो बच्चों ध्यान से इसको।